क्या आपको भी लगता है आप बहुत गरीब हैं? आपके पास संसाधनों की कमी है तो आपको अपनी सोच बदलने की आवश्यकता है। क्योंकि आज हम जिस इंसान के बारे में बात करने जा रहे हैं, उसने इन सभी हालातों से जूझते हुए अपनी कड़ी मेहनत और संघर्ष से अपने हालातों को बदला और देश के सर्वोच्च पद पर पहुँचे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के राष्ट्रपति श्री एपीजे अब्दुल कलाम की। अब्दुल कलाम, जिनका जन्म रामेश्वरम के एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ। उनके पिताजी जैनुल आबदीन एक नाविक थे। कलाम साहब एक बहुत ही गरीब परिवार से थे। दोस्तों, कलाम साहब का बचपन बड़ा ही संघर्षपूर्ण रहा। उनकी अगर डेली दिनचर्या की बात करें, वे चार बजे उठकर ट्यूशन जाते थे और एक घंटा ट्यूशन पढ़ने के बाद वे पाँच बजे लौटते थे और वहाँ से पाँच बजे लौटने के बाद वे अपने माता पिता के साथ नमाज़ अदा करते और फिर घर से तीन किलोमीटर दूर धनुषकोडी रेलवे स्टेशन पे जाकर अखबार लेते और उनको आठ बजे तक डिस्ट्रीब्यूट करते। देखिए कितना संघर्षपूर्ण जीवन रहा है उनका। पढ़ाई के साथ साथ वे अखबार बेच रहे हैं, अपने माता पिता का साथ दे रहे हैं और आजकल के बच्चे छः छः बजे तक उठते ही नहीं हैं। जरा सी परेशानी आ जाती तो घबरा जाते हैं। अब देखिए उन्होंने सुबह सुबह ही कितनी एक्टिविटी कर ली। सुबह ट्यूशन पढ़ लिया, उसके बाद माता पिता के साथ नमाज़ पढ़ ली, उसके बाद अखबार बेच दिया और उसके बाद वे स्कूल जाते थे। और स्कूल से लौटने के बाद जो उन्होंने अखबार सुबह बेचे थे, उन्हीं अखबारों के पैसों की वसूली के लिए वे दोबारा जाते और इस तरह से वे अपना पढ़ाई वगैरह का खर्चा खुद ही निकाल लेते थे। अब इसमें सीखने वाली बात यह है कि इतनी खराब आर्थिक स्थिति होने के बावजूद भी उन्होंने पढ़ाई नहीं छोड़ी, उल्टा अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए लगातार संघर्ष करते रहे। हम में से बहुत से लोग हैं जो केवल यही रोना रोते रहते हैं कि हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है, संसाधनों की कमी है। मगर यदि आपके इरादे मजबूत हैं तो आप जरूर कामयाब होगे। जरा सोचिए, एक छोटे से परिवार का बच्चा जिसकी आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब है, वो अपनी कड़ी मेहनत से देश के सर्वोच्च पद पर पहुँच जाता है। ये कोई सामान्य बात नहीं है। कलाम साहब का एक और किस्सा बहुत फेमस है दोस्तों, जहाँ उन्होंने अपनी कॉलेज की फीस भरने के लिए अपनी बहन से कुछ पैसे उधार लिए थे और उनकी बहन ने भी कलाम साहब की मेहनत और लगन को देखते हुए अपने गहने गिरवी रखकर उनको कॉलेज की फीस भरने के लिए पैसे दिए। दोस्तों, इस किस्से से हमें यह प्रेरणा मिलती है कि यदि हमें अपने ऊपर पूर्ण विश्वास हो और अपनी मेहनत पर पूरा भरोसा हो तो हमारे साथ लोग अपने आप जुड़ जाते हैं। तो ये थे कलाम साहब के कुछ बचपन के संघर्ष वाले पल। वैसे तो उनका पूरा जीवन ही संघर्षपूर्ण रहा है, जिनकी बात हम फिर कभी करेंगे। कलाम साहब के इन किस्सों से दोस्तों हमें यह प्रेरणा मिलती है कि आपके हालात चाहे कुछ भी हों, हमें हमेशा अपना माइंड Positive रखना चाहिए और हर चीज़ को एक Positive वे में लेना चाहिए। हालात ख़राब हैं तो उन्हें बदलने की कोशिश करो, मेहनत करो, संघर्ष करो, बस ख़राब हालत का रोना बंद कर दो।
आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं किसी और वीडियो में। धन्यवाद।